और अब जो आज आपने ठीक ही कहा, आपकी सूचना सही है कि लालू जी बगल में ही रहते हैं। लालू जी और तेजस्वी दोनों आज नीतीश जी से मिलने आ गए, पैंतालीस मिनट वहाँ साथ रहे। और साथ रहने के बाद चुनाव की चर्चा हुई होगी, सीट शेयरिंग की चर्चा हुई हो। जदयू ने भी कहा है अपने विधायकों को, जो आपको सूचना है कि सबको कहा गया है कि आप patna आइए, patna में रहिए। तो एक राजनीतिक गर्माहट तो है ही, लेकिन अभी इंतज़ार करना होगा। देखिए,
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं हूं आपके साथ नरोत्तम। bihar में एक बार फिर सत्ता परिवर्तन का सुगबुगाहट तेज हो गया है। ऐसे में आज भाजपा विधायक दल के बैठक हुआ है और सूत्रों के हवाले से एक खबर है कि Nitish Kumar अपने विधायकों को patna में रहने के लिए निर्देश दिए हैं। अभी Lalu Yadav और tejashwiyadav मुख्यमंत्री Nitish Kumar से सीएम हाउस में मिलने गए थे। हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार अरुण कुमार पांडे सर। सर, क्या अब bihar में सत्ता परिवर्तन का क्या तेज है? Nitish Kumar विधायकों को बोले हैं कि अभी patna में रहना है, बीजेपी विधायकों का बैठक चल रहा है, क्या हो रहा है bihar में?
सत्ता परिवर्तन इसको काहे देख रहे हैं? देखिए, ये कड़ाके की ठंड है, ये मौसम का हाल है और bihar की राजनीति में गर्माहट आ गई है, ये सच है। लेकिन अब तो आपने रिजल्ट ही घोषित कर दिया कि सत्ता परिवर्तन होने जा रहा है। अभी थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए। गर्माहट में आप देखिए, केंद्रीय गृह मंत्री ने एक अखबार को इंटरव्यू दिया और उन्हें एक पॉलिटिकल बयान दिया। वो ये दिया, ठीक Nitish Kumar ही पर यह सवाल था कि फिर चर्चा है कि Nitish Kumar फिर एनडीए में आ सकते हैं। इस पर उन्होंने कहा कि राजनीति में कोई दुश्मनी होती है क्या, ऐसा कोई प्रस्ताव आएगा तो हम लोग विचार करेंगे। ये बात अमित शाह ने कही। अब यही उनका बयान जो है bihar में राजनीति गर्माहट ला दी। पहले से तो एक चर्चा हो रही थी कि अभी bihar में जो सत्तारूढ़ महागठबंधन है उसमें ऑल is not well वाली बात है। उधर कभी राजद की ओर से बड़ा तीखा बयान हो रहा था, कोई कह रहे हैं कि भाई लालू जी के आशीर्वाद से Nitish Kumar मुख्यमंत्री हैं, राजद 79 विधायकों वाली पार्टी है, वो तो बड़ा भाई है। फिर शिक्षक की नियुक्ति पर आपने देखा कि सुनील सिंह हैं जो राजद के मुख्य सचेतक हैं, बयान दे दिया। अब वो बिना नाम लिए कह दिया कि जो जदयू के लोग, मतलब वो मुख्यमंत्री पर ही एक तरह से निशाना था कि लोग डींग हाँकते हैं। शिक्षक नियुक्ति का या जो अपॉइंटमेंट का जो ये सरकारी नौकरी का मॉडल है तो तेजस्वी का मॉडल है, दूसरा ये कैसे कह सकता है। दूसरी ओर जदयू की ओर से भी कहा जाने लगा कि नीतीश जी किसी के आशीर्वाद से नहीं, जनता के आशीर्वाद से मुख्यमंत्री हैं। ये सब कुछ इस ढंग से जो बयानबाजी हो रही थी और इस बीच में ये क्यास लग रहा था कि आखिर नीतीश जी कब तक सहेंगे, कब तक सुनेंगे, कैसे चलेगी ये दोस्ती। और अब जो आज आपने ठीक ही कहा, आपकी सूचना सही है कि लालू जी बगल में ही रहते हैं। लालू जी और तेजस्वी दोनों आज नीतीश जी से मिलने आ गए, पैंतालीस मिनट वहाँ साथ रहे। और साथ रहने के बाद चुनाव की चर्चा हुई होगी, सीट शेयरिंग की चर्चा हुई होगी, और जो एक बाहर में चर्चा है, संभव है ये भी चर्चा हुई होगी कि हम लोग को मिलजुल कर लड़ना है, बीजेपी को हराना है, हम लोग यहाँ एक साथ हुए हैं तो इसको हम लोग और मजबूत करेंगे, कांग्रेस को, को भी इसमें ये सारी बातें हुई होगी जो हम उम्मीद करते हैं। और कहीं जो एक कम्युनिकेशन गैप सा दिख रहा था उसको भरसक दूर करने की कोशिश हुई होगी। तो लेकिन अब इसमें जो अभी आज विधायक दल, बीजेपी विधायक दल की बैठक हो रही है, ठीक है, वो साढ़े ग्यारह बजे आज विधानसभा में प्रतिपक्ष के नेता हैं, उनके आवास पर बैठक हो रही है। अब देखिए पाँच फरवरी से विधानसभा का बजट सत्र शुरू हो रहा है और इस सत्र में जो सत्रह दिन बैठक होगी, तो हर सत्र के पहले इस तरह की विधायक दल की बैठक होती है। लेकिन आज की बैठक कुछ ज़्यादा ही महत्वपूर्ण दिख रही है बीजेपी की। एक तो कारण आप जानते हैं कि 22 जनवरी पूरे देश में भाजपा ने अयोध्या के राम जन्मभूमि प्राण प्रतिष्ठा समारोह को बिल्कुल एक राष्ट्रीय कार्यक्रम, राष्ट्रीय उत्सव के रूप में, इस रूप में मनाने की ठानी है और उस तरह की तैयारी हो रही है। तो मुझे लगता है कि आज की बैठक में जदयू को भी ताकत होगी। इस कार्यक्रम के बाद 24 जनवरी से पूरे देश भर में जो श्री राम के श्रद्धालु हैं उनको ट्रेन से दिल्ली अयोध्या ले जाने की तैयारी है। मुझे लगता है कि वो भी चर्चा का विषय रहेगा और फिर सबको रहेगा कि भाई हम लोग जो अभी जो राजनीतिक घटनाक्रम हम लोग को नज़र रखनी है, ऐसी अभी तो बातें वहाँ क्या हुई है, लेकिन मैं समझता हूँ कि इन्हीं सब विषय पर चर्चा हुई होगी। और जदयू ने भी कहा है अपने विधायकों को, जो आपको सूचना है कि सबको कहा गया है कि आप patna आइए, patna में रहिए। तो एक राजनीतिक गर्माहट तो है ही, लेकिन अभी इंतज़ार करना होगा। देखिए अमित शाह का एक बयान जो कल तक बीजेपी कहा करती थी, अमित शाह ने ही कहा था bihar में पाँच छः सभाओं में कि बीजेपी का दरवाज़ा बंद है नीतीश जी के, लेकिन अब तो जो उन्होंने विचार करने की बात कह दी है, तो इससे तो एक जो गर्माहट आई है राजनीति इन्हीं कारणों से आई है। इन सत्ता परिवर्तन के लिए जो बात का तो नीतीश जी को न तय करना है कि वो पाला बदलेंगे। ये नीतीश जी तय कर लें कि फिर उसी तरह से दो बार जैसे बीजेपी को साथ छोड़ करके और वो इधर आए थे, अभी यदि वो तय करते हैं तो आगे मुझे लगता है कि यदि नीतीश जी तय कर लेंगे जाने का तो बीजेपी गले लगा लेगी। इसलिए कि देखिए चुनाव है लोकसभा का, चुनाव है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए चुनौती है, और bihar में जो ही Nitish Kumar हटे हैं तो बीजेपी के लिए चुनौती तो हो ही गई है। bihar में चालीस लोकसभा सीटें हैं, अभी सत्रह बीजेपी की जीती हुई सीट है, छः लोजपा वाली सीट है, तो बाकी जो सत्रह सीटें हैं वो तो पहले तो जो जीती हुई सीट है उसको बरकरार रखना और फिर जो विपक्ष के खाते वाली सीट है उस पर कब्जा करना एक बड़ी चुनौती है। नीतीश जी के इधर आज यदि आ जाते हैं, जो बिल्कुल अभी कल्पना में बात कर रहा हूँ, तो एक सबसे बड़ा तो धक्का झटका लगेगा कांग्रेस को, जो पूरे देश भर में भाजपा विरोधी दलों को एकजुट करने के सूत्रधार बने थे नीतीश जी, यदि पाला बदलते हैं तो सबसे बड़ा तो, और bihar में भी तब ये सरकार जो आप सत्ता पर परिवर्तन की बात आपने की है वो फिर तो बात हो जाए, तब तो उसी स्थिति में मुझे लगता है कि संभव हो विधानसभा का चुनाव भी साथ हो। लेकिन अब उसके लिए, उस घटनाक्रम के लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन आज का जो घटनाक्रम है उससे तो कहीं ना कहीं आपको लगता ही है कि bihar की सियासी राजनीति में एक बेहद गर्मा गर्माहट आ गई है।
सवाल ये है कि जब तेजस्वी यादव Nitish Kumar से मिलने जाते थे तो अकेले जाते थे, लेकिन आज कहा जा रहा है कि मनाने का कवायद चल रहा है सीएम हाउस में Nitish Kumar को, लालू जी और तेजस्वी जी साथ गए हैं।
देखिए, अब वो दोनों साथ गए हैं तो वही तो मैंने आपसे कहा, अपनी बात मैंने कही कि कहीं कोई कन्फ्यूजन, कहीं कोई कम्युनिकेशन गैप। अब दिसंबर महीने में लंबे समय तक दोनों नहीं मिले थे, कई सरकारी कार्यक्रमों में तेजस्वी नहीं दिखते थे मुख्यमंत्री के साथ। अब तो ये चूड़ा दही का जो अभी कार्यक्रम हुआ लालू जी के घर, उसमें नीतीश जी गए थे, लेकिन वो सात से दस मिनट की मुलाकात थी, उस इस उसमें भी लोगों ने मायने लगाया कि वो गर्माहट नहीं थी जो पिछली दफ़ा जब नीतीश जी गए थे लालू जी के घर, तो वो गर्माहट नहीं दिखी थी। तो आज जो गए हैं तो इसी कम्युनिकेशन गैप को, कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए बात हुई होगी। अब उसको आप मनाना कहेंगे आपके शब्दों में, मैं कहूँगा कि वो जो एक कम्युनिकेशन गैप है, कहीं उसको भरसक दूर करने की कोशिश हुई होगी।
तो अब देखना ये होगा कि आने वाले दिनों में क्या सत्ता परिवर्तन bihar में हो सकती है या Nitish Kumar महागठबंधन के साथ ही रहेंगे। अभी तक के लिए बस इतना ही, आप बने रहे न्यूज़।